गुड मॉर्निंग एवरीवन। आज हम डिस्कस करेंगे सी सेट का क्वेश्चन नंबर 60, जो कि काफ़ी अच्छा क्वेश्चन और काफ़ी इंटरेस्टिंग भी है। तो चलिए ज़्यादा देरी ना करते हुए स्टार्ट करते हैं। अ फ्रॉग, फ्रॉग मतलब कि मेंढक की बात करें। Frog tries to come out of a dry dried well 4.5 metre. ठीक है, बोल रहा है कि एक मेंढक जो है वो दीवारों वाले एक गहरे, अ, कुएँ, सूखे कुएँ के बाहर आने की कोशिश कर रहा है। ठीक है, deep with slippery walls. Every times the frog jumps 30 centimeter slides down uh, 15 centimeter. ठीक है, what is the number of jumps required for the frog to come out the well. ठीक है, uh, हिंदी में आप इसको देख सकते हैं, यहाँ पे ऐसा लिखा है कि uh, एक कुआँ है। ठीक है, मेंढक क्या कर रहा है, उसके बाहर निकलने की कोशिश कर रहा है। अब कुएँ की जो हाइट है वो दी गई है यहाँ पे, अ, 4.5, अ, मीटर। अभी बोल रहा है कि जो मेंढक है, अ, वो ऊपर की ओर जो वो फुदकता है, मतलब कि छलांग लगाता है। ठीक है, वो ऊपर की ओर छलांग लगाता है कितना सेंटीमीटर, तो 30 सेंटीमीटर वो ऊपर की ओर छलांग लगाई, मान लो इसने 30, अ, सेंटीमीटर उसने ऊपर छलांग लगाई, लेकिन वहाँ पे जो वो फिसल गया, फिसलने, फिसलने की वजह से वो, अ, हर बार जो वो, अ, 30 सेंटीमीटर ऊपर की ओर छलांग लगाता है और 15 सेंटीमीटर नीचे आ जाता है, मतलब कि आधा जो है वो नीचे आ जाता है। इसका मतलब ये हुआ कि वो जितनी भी छलांग लगाता है उतना, मतलब कि वो 15 सेंटीमीटर ही ऊपर जा पाता है, उसका हाफ ही ऊपर जा पाता है। 30 माइनस, अ, 15 करेंगे तो 15 ही आ जाएगा, मतलब कि, अ, हर, अ, छलांग पर वो जो है वो 15 सेंटीमीटर ऊपर जाता है। तो इसने क्या पूछा है कि कितनी छलांग लगाने पर वो ऊपर कुएँ से बाहर निकल जाएगा। देखिए ऐसे क्वेश्चन देखने में तो आसान लग रहा है, लेकिन आपको अगर वो, अ, चीज़ पता नहीं होगी कि वहाँ पे क्या अप्लाई करना है हमने। ठीक है, अ, तो इस बात इसमें जो वो आपने एक बात याद रखनी है हमेशा ही ऐसे क्वेश्चन में, अ, कि जो लास्ट वाला है उसका, अ, जो मतलब कि जंप करेगा, लास्ट वाला जंप करेगा, उसमें जो है वो फिसलेगा नहीं। देखिए क्यों नहीं फिसलेगा, क्योंकि देखिए मान लो, अ, यहाँ पे वो पहुँच चुका है, मान लो यहाँ पर जो है वो, अ, 30 सेंटीमीटर वो छलांग लगा सकता है, तो 30 सेंटीमीटर ही उसको लास्ट बचा है। ठीक है, मान लो 30 सेंटीमीटर ही बचा है, तो यहाँ से जब वो छलांग लगाएगा 30 सेंटीमीटर तो वो बाहर नहीं निकल जाएगा। अब ऐसा तो है नहीं कि वो बोलेगा कि कुएँ को मुझे जो वो फिसला दे फिर से। ठीक है, वो बाहर निकल गया तो वो फिसलेगा नहीं, उसके बाद वो फिसलेगा नहीं, क्योंकि वहाँ पे दीवार नहीं होगी, वो ऊपर जा चुका होगा। ठीक है, तो ये बात आपको यहाँ पे ध्यान रखनी थी। अब चेक करते हैं इसको कि क्या आंसर होने वाला है। इसका आंसर होगा 29। वैसे आपको लग रहा होगा कि 30 होगा, लेकिन 30, अ, नहीं होगा। ठीक है, अ, तो देखिए यहाँ पे क्या बोला है इसने, यहाँ पे इसने बोला है कि, अ, 4.5, अ, मीटर जो है वो उसकी हाइट है, मतलब कि गहराई है। ठीक है, कुछ भी मान लो, अ, तो 4.5 मीटर डीप है, गहरा है। तो, अ, जो फ-, 15 सेंटीमीटर ऊपर जाता है वो हर बार, अ, ठीक है, 30 सेंटीमीटर लगाता है, लेकिन वो 15 सेंटीमीटर नीचे आ जाता है। ठीक है, 15 ही जा पाता है, मतलब हर एक जंप में वो 15 सेंटीमीटर जाएगा। अ, अगर मैं 4.5 को भी सेंटीमीटर में चेंज कर दूं तो जो वो आसान हो जाएगा।
तो फोर पॉइंट फाइव मीटर का मतलब है यहाँ पे फोर्टी फाइव अपॉन टेन, ठीक है। अब एक मीटर में आपको पता है कि हंड्रेड सेंटीमीटर होते हैं, एक मीटर में हंड्रेड सेंटीमीटर होते हैं, तो इसका हो जाएगा forty five upon ten multiply by hundred, तो ये सेंटीमीटर में चेंज हो गया, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो गया और फोर्टी फाइव और यहाँ बचा टेन, तो यहाँ पे बन गया फोर्टी फाइव और टेन मल्टीप्लाई हो गया तो एक जीरो इसके साथ मल्टीप्लाई हो गया, मतलब कि उस कुएँ की जो हाइट है वो है फोर फाइव जीरो सेंटीमीटर, ठीक है। अब देखिए अगर वो जैसे ए मान लो कुआँ है, ठीक है, एक बार जंप किया फिफ्टीन सेंटीमीटर, दूसरी बार जंप किया तीसरी, फोर्थ, सिक्स्थ, ठीक है, ऐसे जंप किया उसने। जब वो जो वो ट्वेंटी एट्थ जंप मारेगा, मान लो उसने ट्वेंटी एट्थ जंप मारा, मतलब कि fifteen multiply by twenty eighth, ठीक है, fifteen multiply by twenty eight. देखिए जिसको इस क्वेश्चन जो वो इसका पता नहीं होगा वो क्या करेगा, वो जो वो सीधा ही क्या करेगा कि फोर फिफ्टी को डिवाइड कर देगा किससे, फिफ्टीन से, आ, तो इसका आंसर आ जाएगा थर्टी, तो ये गलत बात होगी, ठीक है, थर्टी नहीं आएगा इसका आंसर। तो देखिए यहाँ पे जो वो जब वो ट्वेंटी एट्थ जंप मारेगा तो वो कहाँ तक पहुँच जाएगा, तो वो पहुँच जाएगा, इसको अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा फोर ट्वेंटी, तो फोर ट्वेंटी सेंटीमीटर तक वो पहुँच जाएगा, ठीक है। मान लो यहाँ पर वो कुआँ है और यहाँ पे वो फोर ट्वेंटी तक पहुँच चुका है और कुएँ की जो हाइट है वो फोर फिफ्टी है, ठीक है, मतलब कि उसको थर्टी सेंटीमीटर ही ऊपर जाना है। अब अब वो लास्ट जंप में वो फिसलेगा नहीं क्योंकि वो ऊपर जा चुका होगा, ठीक है, मतलब कि फोर ट्वेंटी एट्थ जो जंप होगा उसमें जो वो उसके बाद जो वो उसको थर्टी सेंटीमीटर ही बचेगा क्योंकि वो थर्टी सेंटीमीटर जंप मार सकता है, ठीक है, उसके बाद वो लास्ट ही जंप में उसको पार कर लेगा, ठीक है। तो इसका मतलब हुआ ट्वेंटी एट तक वो फोर ट्वेंटी तक पहुंच जाएगा और जैसे ही ट्वेंटी नाइन्थ जंप मारेगा वो ऊपर निकल जाएगा, ठीक है, ट्वेंटी नाइन्थ। इसका मतलब ये हुआ कि ट्वेंटी नाइन्थ हमारा आंसर होगा, ठीक है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था, काफ़ी इंटरेस्टिंग था। Okay, thank you and have a nice day.